पूलों का तारों का सबका खहना है एक हजारों मेरी बहना है सारी उमर हमें संग रहना है हमारे जो आज पास जो है ना भाई ही होते हैं तो कुछ लोग ऐसा नहीं मानते हैं हम चाहते हैं कि जैसे लोग अपनी बहन और फिर उनको राखी जाकर नहीं बान सकते हैं पर रिस्पेक्ट देने के लिए उनको भी रिस्पेक्ट दिया जाता है ऐसे बहन को भी है के सिंग सोनू मैं बोलू जिन्दगी से इस बार हम लोग बात करने आए हैं कल रक्षा बंदन है तो पटना की को पार्क में अभी हम भूम रहे हैं कुछ लड़कियां हैं मौजूद हैं भाई भाईबनों का कलतेवार आने वाला है तो उनके उनसे बात्चित करते हैं कि उनके में जर्बार इंटि कितने बाई बान हुए है एक भाई है मेरा को कल रक्षा बंधन जैसे तो क्या तैयारि है ची तयारी यह मेहं थी फिर हम राखियां खड़िते हैं जाके अच्छी-अच्छी फिर और सारे भाईयों को राखियां भेजते हैं कि बहात अच्छा लगता है क्ल्रक्षा मंधन पर आप बहाई से क्या डिमांड करने वाले हैं कि अभी मेरा बहाई कुछ स्पेशल ऐसे दे नहीं सकता है क्योंकि हुम इसे चोटा है अभी कुछ तो अभी डिमांड सारे हमने एक साथ रखें लिखें कि बाद में सारा ले लिया जाएगा यहां हम यह मतलब इस मुद्धे प्याते हैं कि भाई बहन का तेवहार यह सदियों से चलता रहा है भाई जो स्वेक्षा से जितना जिसको बन परता है अपनी बहन के लिए वो करते हैं चाहे वो पैसे की बात हो यह कपड़े लते की बात हो या कुछ और भी जो भी उससे परता है वो करता है साथनी बाने का बादा करता है यह रूप में हिल्प करने का बादा करता है तो यहां हम यह आप से यह जाना चाहेंगे कि अगर मान लिजे कि गिफ्ट में पैसे और रुपे नहीं लेकर हमारे जो आसपास जो है ना भाई ही होते हैं तो कुछ लोग ऐसा नहीं मानते हैं तो हम चाहते हैं कि जैसे वो लोग अपनी बेहनों को मानते हैं वैसी रोड पे जो उन्हें लड़कियां मिलती हैं तो उनको रस्पेक्ट दे सब चाहते हैं थोड़ा सा बस यहीं डिमांड है और भाईयों से प्लीज चला जो मुझे सुन रहा होगा तो प्लीज की डिमांड जो है मतलब अधर जो भी भाई है सब सुन रहे होंगे मुझे क्याल सा में लग रहा है कि आमाल हो करेंगे थैंक यू अंकीता आपका क्या नम हूँ? मेरा नम काजल हुआ सा अचा काजल आप बताए कि कलरक्षा बंदन है तो इस राखी में जैसे आपने क्या तयारी की है भाई से स्पेशल कुछ गिप्ट ले नहीं है राखी के लिए तयारी क्या में तो वही होता है कि एक स्पेशल डे हम लोग उसको से सेलिबरेट करते है लएक इमोशन क्रिएट होता है उससमील से लिएविड चलक़् जाने आपके चोटे भाई हैं कि बड़े भाई हैम एल्म मेरेद दोनों बस भाई है तब तो बहुत आसिरवाद भी मिलेगा और गिफ्ट के रूप में मतलब आप जो मनमाफिक जो है कि भाई हमको ये कपड़े दे दो ये पैसे दितना है तो वो तो मिलता ही होगा ऐसा कुछ डिमांड रहता नहीं है क्योंकि उन लोग का साथ और उन लोग का ब्लेसिंग जो आप बोले वो सबसे जादा इंपोर्टेंट रखता है मेरे लिए तो मैं यही चाहती हूँ कि उन लोग का साथ हमेशा मेरे साथ हो और उन लोग के लिए भी मेरे तरफ से ब्लेसिं वही बहुत जादे इंपर्टेंट होती है तो वह हमेशा है का जली ये बताएं कि जैसे आजकल कर जो समाजिक महौल देख रही है कि जैसे जो लड़के हैं बाहरी लड़कियों को इजत नहीं करते हैं यूप टीजिंग की मामला बहुत बढ़ गया है तो ऐसे में आपको क्या साथ एक प्रॉमिस ले कि भाई अप्ठी के सब बहुन सब लड़कियों का बहुन नहीं मानों यह को यह तो असंभा वाली बात है यह तो हो नहीं सकता है लेकिन आप जितना डिस्पेक्ट आप हमको देते हो वैसा है रिस्पेक्ट कुछ तो 50% भी अगर रिस्पेक्ट गार गैर लड़कियों को दो आप तो क्या महौल कुछ बदलेगा मेरा कहना यह है कि अब अब दुनिया में जो भी लड़किया उसको बहन नहीं मान सकते हैं या फिर उनको राखी जाके नहीं बान सकते हैं पर रिस्पेक्ट देने के लिए एज फ्रेंड को भी रिस्पेक्ट द पिलना चाहिए और वह मैं अपने भाई से भी प्रॉमिस लेती हूं कि उनको भी यह करना चाहिए और अधर को भी लड़किया नहीं कर सकते हैं तो प्रेइस आपको फिर लगेगा और आपकी जो बहने उनको भी बहुत अच्छा का vodka ताकि next time में वो बाहर निकल रही है तो उनको भी दूसरा कोई भाई हो तो वो रिस्पेक्ट दे रहा है मैं भी आप कर रहे हो तो उनको भी लगे कि हाँ उसका भाई यदी कर रहा है तो मुझे भी करना चाहिए तो बस मैं यह सरक्षाबंदन कहना चाहँगि कि जीव रिस्पेक्ट टेक्रिक्स रिस्पेक्ट डिसपेक्टीज बाती है और साल भाईयों के जो कुराख के बानती है तो कि उमीद करती होंगी दिमांड करती होंगी या कुछ बिना डिमांड के भी आपको बुट अच्छे मन चाही गिप्त मिल जाते होंगे तो पिछले साल क्या मिला था आपको पिछले साल भाईया ऐसे ही हमें再डी वीर दिये थे जो मन करता है और हम लोग के लिए सबसे गिफ्ट का कोई महत्व नहीं हम लोग को चाहिए कि हमारा भाई जो हमारा जीवन भर सपोर्ट चाहिए बस बाई का और कुछ नहीं चाहिए गिफ्ट के तोर पर इस बार जुर रक्षा बंधन के दिन जो बांधेंगी तो यह अभी क्या गफ्ट उमीद नहीं कर रही है कि कुछ हमको दें नहीं हम गिफ्ट का उमीद नहीं करते हैं लेकिन इतना बस चाहते हैं कि भाईया का सपोर्ट हमेशा है हम लोग के साथ यह समाज में जो भी देख रहा है कि कुरु तो लड़के जो छर्टानी कररे हैंuje करते दो मतलब कैसी है सब जो सिस्टम है और चल रहे हैं जिस तरह बेसे तो तो यहां पर अगर हम मतलब बोलो जिन्दगी यह एक मुद्दा लाना चाहता है बीच में आपके सामने बात रख रहा है कि अगर मान लेते हैं कि गिफ्ट में बहने जो हैं अगर पैसे या गिफ्ट या कुछ कपड़े नहीं लेकर बदले में भाईयों से प्रोमिस लें कि भ तो अगर यह अगर प्रोमिस लेने लगने तो किया कुछ बदलाव आयेँगा? भाई के सपोर्ट की तरह तो बहुत बढ़ियां रहेगा और पहल तो आप ही लोगों करनी है सबात ही तो हम लोगों करनी परेगी और यही हम चाहेंगे और उमीद करेंगे कि हम जो यहां पर बोल रहे हैं इसे यह है कि पता चलता है कि अगर हम चाहते कि हमारा जो 50% भी अगर जो लड़के कुछ भी समझ के किसी भी नजर से हम लोगों को देखते हैं तो इतना उनसे उमीद करते हैं कि हमें कम से कम वैसा उतना रिस्पेक्ट देख 100% तो नहीं लेकिन 50% दे ताकि हम लोग सही से रोड पे चल सकें कॉलेज से बाहा निकल सकें क्लास जा सकें कोई तरह का दिकत ना हो अगर ऐसा हो गया तो बहुत बढ़िया आपका जो यह पहल यह सुझाव अगर सारी बहने अगर यह इस तरह से अपनाती हैं तो मुझे लगता है कि उनके साथ जो मुश्किले हो रहे हैं तो अपने आप इसी तरह से वो दूर हो जाएंगी भाई अपने भाईयों को भी यह प्रॉमिस लें कि राखी बांदे लेकिन एक सर्थ पर मैं एक चीज बोलना चाहती हूं कि ठीक हर कोई आज बहने क्या चाहती है गिफ्ट मिले पैसा मिले यह मिले वो मिले उसे कुछ नहीं होने वाला लेकिन राखी के तौर पियदी एक उनसे प्रॉमिस मांग ले कि हां भाई आपका सपोर्ट हमेशा चाहिए और हमेशा आप इ दो भाई एक सबसे छोटा एक सबसे बड़ा चोटा भाई तो आप राकी बांदेंगी तो ज्यादा गिफ्ट के उमीद उससे नहीं करेंगी भाई वो तो प्यार से मतलब एक चौकलेट भी दे देगा पांच-दास उरुबेगा तो खुस हो जाईएगा बड़ा भाईया है बड़े भाईया से क्या डिमांड करेंगा इस पर गिफ्ट में अब बड़े भाईया तो अभी फिलाल कुछ कर नहीं रहे हैं विसी पर हाई का तैयारी कर रहे हैं तो उनसे भी कुछ ज्यादा उमीद नहीं रख सकते हैं क्योंकि अभी वो कोई नौकरी वरकरी कर नहीं रह पर फिर भी कुछ पर जो उनका देना इच्छा होगा वहीं दे सकते उसी में हम खुश हो जाते हैं अच्छा दिपसिखा आपको नहीं लगता है कि यह जो मुस्कान है हर एक बहनों के चेहरे प्यानी चाहिए तो ऐसा कुछ क्या हो हटके जैसे कि अब देख रही है कि अख़वार पढ़ती होंगी नीज देखती होंगी तो और बाकी बहने जो है हमारी जो सुरक्षीत नहीं है समाज के बात है यह हाथसा साथ हो जाता है कभी स्कूलgin कि enraam यह वहार के हुआ पतम लागी यह उसा नहीं लग रहा है आपको कि अगर हम यह बहने जो हैं, आप कोई समाज के और हैं, हमारी बहन हो गई, आपकी दोस्त हो गई, तो यह कुछ ऐसा पहल करें, कि भाईयों से हम जो आप राखी बंदवाएंगी, जो बहने राखी बंदवाएं, एवज में उपहार गिफ्ट यह जो सब यह न लेकर, एक प्रॉमिस ले आप को समाज में कुछ बदलावाएंगा? हाँ अगर ऐसा होगो तो सब बहने सुरक्षित रहेगी बाकी लोग भी सुरक्षित रहेगा और सभी भाई अपने बहनों के जैसे सब लर्कियों को सभी सभी को दर्जा देने लगे सभी को ऐसा समझने लगे पूरा ना सही पर थोरा मुरा तो अपने बहन कितार समझी सकते है तो इसे सारी लर्कियों भी सुरक्षित रहेगी और अपने आपको अच्छा समझेगी कहीं खत्रा मतलब की महसूस नहीं समझेगी डर कहीं पर नहीं लगेगा अकेले जाने में भी कहीं नहीं लगेगा ऐसे कितने लर्कियां होते कि अकेले जाने में डर लगता है कि कोई कितन तो दोस्त में दोस्त हैं तो फिर एक रिस्पेक्ट में यह बात पुपनें हैं रिस्पेक्ट का जैसे sized कि अगर अपनी बहुन को रिस्पेक्ट देते हो तो उसी तरह मतलब रिस्पेक्ट उनको मिलना चाहिए भाहर के लड़की ओ Julius बहुझन कर दो हारकते करते हैं तो वह नहीं करें एक रिस्पेक्ट की नजर से देखें वह स्मिल जाए यह स्वास्वचन मिल जाए तो और अगर वादात कर देते हैं तो उसमें यह सुदार होगा जया है जरू Centaur Praise frequency और भाई एक जरूर होगा कि अपने की रक्षा बंधन के तोहार में बहने तो एक्साइट रहती है कि भाई हम भाईयों को राकी बांधेंगे लेंकिन उनको यह लालच नहीं रहता है कि गिफ्ट में हमको यह मिले वो मिले डिमांड करें खुशी की बात है वह नहीं भी देते हैं तो बहन उसके लिए न कि हाँ अगर यह प्रामिस लेती हैं अपने भाईयों से कि गैर लड़कियों को भी वो इज्यत उनके समानी इजद दे 50 परसेंट भी अगर इज्यत देते हैं तो राज चलते जो यह इवटीजिंग के हादसे हो रहे हैं तो उसमें कुछ तो कम कमी आएंगी और यह तो यह सुरुआत अगर इस रक्षाबंधन से हो जाती है तो समाज को इससे बेहतर क्या मतलब मैसेज जाएगा